नमस्कार साथियों, मैं Pragyaa Pandey स्वागत करती हूं आप सभी का RAO'S ACADEMY के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। और देखिए, बहुत ही बड़ी न्यूज यहां पर देखने के लिए मिल रही है, जहां पर China ने अपनी जो ग्रिप है Islam के ऊपर उसे और भी टाइट कर दिया है। ये मैं नहीं बोल रही हूं, पूरी इंटरनेशनल मीडिया में छाई हुई खबर है, जहां पर इन दोनों इमेजेस को सर्कुलेट किया जा रहा है, जो कि actually it is in reality. ये China में स्टैंडिंग आपको लास्ट मॉस्क देखने मिल जाएगी, जिसे हम शादियान मॉस्क के नाम से जानते हैं, और इसके जितने भी स्ट्रक्चर हैं उसको डिमोलिश करके यहां पर पैगोडा की शक्ल दे दी गई है, राइट। और यहां पर पूरा का पूरा इंटरनेशनल मीडिया, पूरे के पूरे सत्ता, सत्तावन के सत्तावन इस्लामिक वर्ल्ड टेंशन में है। जानते हैं पूरा मामला क्या है, लेकिन उसके पहले वो सारे बच्चे जिन्होंने दसवीं और बारहवीं की अपनी परीक्षाएं दे ली हैं और सिविल सर्विसेज की तैयारी करना चाहते हैं, RAO'S ACADEMY लेकर आया आप सभी के लिए एक महीने का मुफ्त करियर काउंसलिंग बैच, जहां पर आप दस जून से लेकर एक महीने तक हमारे साथ रह सकते हैं और जानेंगे किस तरीके से सबसे बेहतरीन तरीके से ग्रेजुएशन के साथ अपनी प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी की जा सके। तो इसके लिए आप नीचे दिए गए नंबर पर संपर्क भी कर सकते हैं। देखिए, इंटरनेशनल मीडिया में कहर छाया हुआ है कि जो पूरी की पूरी घटना China ने दो हज़ार उन्नीस में शुरू करी थी, आज उसे कंप्लीट कर लिया है। ये last standing mosque Shadian mosque आपको यहां पर दिखाई दे रही होगी, जिसके सारे के सारे इन स्ट्रक्चर्स को, जिन्हें हम मिनारेट्स बोल रहे हैं, गुंबद बोल रहे हैं, इसको डिमोलिश करके पैगोडा की शक्ल दे दी गई है। ना ही GCC कंट्रीज की आप बात करेंगे, ना ही यूनाइटेड स्टेट्स की बात करेंगे, ना ही यूनाइटेड नेशन की बात करेंगे, पूरा विश्व यहां पर मौन रखे हुए है और किसी ने भी China के इस एक्ट के बारे में कुछ नहीं करा। जस्ट इमेजिन, अगर यही घटना भारत में हुई होती तो पूरी की पूरी सत्तावन इस्लामिक कंट्रीज की बात करें, आप पूरे विश्व की बात करें, सभी जगह तहलका मच गया होता। चलिए समझते हैं पूरा मामला आखिर है क्या। आपको मैंने अभी एक यहाँ पर इमेज दिखाया था जहां पर आप क्लियरली देख सकते हैं कि China ने अपनी लास्ट स्टैंडिंग मॉस्क को यहां पर डिमोलिश कर दिया और उसको कन्वर्ट कर दिया है अपने एक कॉन्सेप्ट के अंदर, जिसे हम सिनिसाइज कॉन्सेप्ट बोलते हैं। ये मैं आपको अभी बताऊंगी कि आखिर है क्या। ग्रैंड मॉस्क है, शादियान में ये सिचुएटेड है, लार्जेस्ट मानी जाती है, प्रोमिनेंट मॉस्क है China की, आइकॉनिक बिल्डिंग है। और ऐसे में China ने यहां पर जितने भी इसके डोम्स थे, जितने भी इसके मिनारेट्स थे, ठीक है, इन सभी को यहां पर डिमोलिश कर दिया है और यहां पर इसे शक्ल दे दी है पैगोडा की। ये गवर्नमेंट का एक एजेंडा है, गवर्नमेंट का एक प्लान है, जहां पर उन्होंने रेजिस्ट फॉरेन आर्किटेक्चर स्टाइल को यहां पर रोकने के बारे में बात कही थी और दो हज़ार उन्नीस से इसको लेकर China ने काम करना शुरू कर दिया था। और फाइनली एक समय जब China ने इस पॉलिसी को डिक्लेयर किया था ना, तो जितने भी लोग जियोपॉलिटिक्स के बारे में पढ़ते हैं उन सभी को टेंशन थी कि देखिए सक्सेसफुल तो नहीं हो पाएगा। लेकिन इट इज वेरी शॉकिंग कि जब आप दो हज़ार चौबीस की बात कर रहे हैं, China ने इसको बहुत अच्छे तरीके से कर दिया और इंटरनेशनल मीडिया यहाँ पर शांति से बैठा हुआ है। China यहाँ पर प्रमोट, या फिर आप बात करें चाहे इस्लामिक बिल्डिंग्स की बात हो, उन सभी को यहाँ पर खत्म कर रहा है। ये पहली बात नहीं है कि China यहाँ पर Islam के खिलाफ आपको काम करता हुआ दिखाई देगा। आप देखिए, China में बुर्का को बैन किया हुआ है, China में दाढ़ी रखने पर प्रतिबंध है। चाहे आप बात करें तो यहां पर जितने भी लोग हैं वो अपने नाम के आगे सैयद हज, मोहम्मद जैसे शब्दों का भी प्रयोग नहीं कर सकते हैं। ये देखिए, हम बात कर रहे हैं इस लोकेशन की। ये लोकेशन है जहां पर आपका शादियान द ग्रैंड मॉस्क यहां पर बना हुआ है और ये यहां पर डिमोलिश किया गया है और जो कम्युनिटी यहां पर इससे आहत हुई है ये है हुई कम्युनिटी। लेकिन इनके बारे में जानने के पहले आपको समझना होगा कि ये पॉलिसी यहां महत्वपूर्ण क्यों है। देखिए, हम बात करते हैं 2019 की, जब China गवर्नमेंट की आप यहां पर बात कर रहे हैं 2019 में जो आपकी CIA है which is the Chinese Islamic Association और जो आपका CPC है जिसको आप जानते हैं कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ China, दोनों की यहाँ पर एक मीटिंग हुई और उन्होंने बोला कि देखिए भैया, हम पांच साल के लिए एक एजेंडा लेकर यहाँ पर आ रहे हैं ताकि हम सिनिफिकेशन ऑफ Islam कर दें। अब सवाल आता है कि ये सिनिफिकेशन ऑफ Islam है क्या, राइट right? और ये क्या है? देखिए, China ना अपनी पांच साल की पॉलिसी को लेकर बड़ा फेमस है और पांच साल आप समझिए इनकी पॉलिसीज का जो इस समय साल चल रहा है वो 2021 से 2025 है और विश्व अब देखेगा 2025 के बाद China यहाँ पर क्या करेगा, ये यहाँ पर शॉकिंग होने वाला है। देखिए, अब China ने ये जो एक्टिविटी की है जिसे हम सिनाइजेशन ऑफ रिलीजन के नाम से जान रहे हैं, आखिर ये है क्या, तो पहले समझ लीजिए। सिनाइजेशन ऑफ रिलीजन का मतलब होता है 2015 में प्रेसिडेंट xi jinping के द्वारा यहां पर इस शब्द का इस्तेमाल किया गया था, जहां पर इन्होंने बोला था कि हम स्ट्राइक हार्ड कैंपेन करेंगे अगेंस्ट दी वायलेंट टेररिज्म। ये पॉलिसी यहां पर अनाउंस की गई थी जो लगातार यहां पर अटैक हो रहे थे uighur muslims के द्वारा यहां पर आपको देखने के लिए मिल रहे थे और जिसकी वजह से xinjiang प्रोविंस बहुत लंबे समय तक टेररिज्म को सफर करेगी। और आपको पता है uighur muslims लगातार न्यूज में रहते हैं, मुझे अलग से बताने की आपको आवश्यकता नहीं है कि क्या डिस्क्रिमिनेशन China ने uighur muslims के साथ किया है। और इसी के बाद China यहां अपनी पहली एक पॉलिसी लेकर आएगा सिनाइजेशन ऑफ रिलीजन की। सिनाइजेशन का मतलब होता है aligning the religious belief and faith of any religion, irrespective ये कौन सा भी रिलीजन है, लेकिन आप सभी को China के कल्चर, China का जो धर्म है, China की जो संस्कृति है, China की जो राजनीतिक आइडियोलॉजी है या China की जो रिलीजियस वैल्यू है, उनके साथ ही रहकर चलना पड़ेगा। या आप बोल सकते हैं सिनिसाइजेशन का मतलब होता है सारे के सारे रिलीजन को, जितने भी बिलीफ हैं, जो मत हैं, जो मान्यताएं हैं, जो प्रैक्टिस हैं, जो रिचुअल्स हैं, उन सभी सभी को China के कल्चर और सोसाइटी के अनुसार यहाँ पर ट्रांसफॉर्म कर देना। तो सिनिसाइजेशन पॉलिटिकल भी है, रिलीजियस एस्पेक्ट में भी किया जा रहा है। ऑल राइट, तो ये आपको समझना होगा कि किस तरीके से स्टेट रिलीजियस पॉलिसी के बारे में यहाँ पर बात की जा रही है। नाउ द क्वेश्चंस कम कि यहाँ पर कौन है जो इससे आहत हुआ है। हम बात कर रहे हैं हुईस की। हुईस चाइनीज मुस्लिम्स ही हैं। देखिए, पहली बात तो जब भी हम चाइनीज मुस्लिम्स की बात करते हैं, केवल और केवल uighur muslims की यहां पर बात नहीं की जाती। uighur तो माइनॉरिटी में है जो यहां पर वेस्टर्न xinjiang प्रोविंस में रहते हैं। आपको ये दिखाई दे रहा होगा xinjiang प्रोविंस यहां पर।
ठीक है, ये आपके पास xinjiang प्रोविंस बना हुआ है। इस ग्रुप की अगर हम बात करें तो ये केवल और केवल अकेले China में मुस्लिम माइनॉरिटी नहीं है, बल्कि हुई China की लार्जेस्ट मुस्लिम ग्रुप है जिसका पॉपुलेशन लगभग 11 मिलियन का यहाँ पर आपको देखने मिलेगा अगर हम 2020 के सेंसस की बात करें। साथ ही साथ इनको यहाँ पर ऑफिशियली डेजिग्नेट किया गया है एक एथनिक कैटेगरी में, चाइनीज भाषा बोलते हैं अगर हम इनकी बात करें, और पूरी की पूरी कंट्री में आपको ये देखने के लिए मिल जाएंगे। अब देखिए China ने जो नए नियम चेंज किए हैं, उन्होंने बोल दिया है कि कोई भी बच्चा यहाँ पर अरबिक पढ़ने के लिए नहीं जाएगा। मतलब जैसे आप देखते होंगे बच्चे मॉस्क में जाते हैं यहाँ पर अरबिक सीखने के लिए, इसको बैन कर दिया गया है। बोल दिया है 18 साल से कम का कोई भी बच्चा यहाँ पर, कोई भी व्यक्ति इर्रेस्पेक्टिव वो कौन हो, वो यहाँ पर अलाउड नहीं है। बियर्ड रखना भी यहाँ पर इमाम या उलेमा उसके लिए अलाउड नहीं है। इनफैक्ट वो यहाँ पर ये टाइटल भी नहीं ले सकते। विश्व में इसको क्रिटिसाइज किया जा रहा है और कहीं ना कहीं बोला जा रहा है कि China का जो क्रैकडाउन है Islam पर, ये बिल्कुल 1975 के मैसेकर के बारे में यहां पर याद दिला देता है। 1975 के मैसेकर के बारे में अगर मैं बात करूं तो ये एक वो इंसिडेंट रहा है इतिहास में जिसे हम शादियान कॉन्फ्लिक्ट के नाम से भी जानते हैं। शादियान कॉन्फ्लिक्ट जो आपको देखने मिल जाएगा, आप विकिपीडिया करेंगे, गूगल करेंगे, आसानी से 1964 में आपको देखने मिला था। एक रेजिस्टेंस था कल्चरल रिवॉल्यूशन के अगेंस्ट, बट ग्रेजुअली आप देखेंगे China की खुद की कम्युनिस्ट पार्टी को अपने ही लोगों को यहां पर छोड़ना पड़ा था ताकि अपने ही लोगों को यहां पर क्या किया जा सके, खत्म किया जा सके। सो ये शादियान इंसिडेंट जो आज घटना घटी है, ये विश्व को शादियान इंसिडेंट की याद दिला रहा है, जहां पर जो अपराइजिंग मुस्लिम हुई पीपल थे, देखिए इन्हीं पर तो अटैक किया गया है, इन्होंने सीसीपी की जो कल्चरल रिवॉल्यूशन पॉलिसी थी उसके अगेंस्ट खड़े हुए थे। China ने इस समय भी मैसिव डिस्ट्रक्शन किए थे, मॉस्क को यहाँ पर हटाया था, लेकिन फाइनली हुई पीपल यहाँ पर एक साथ उठे और गवर्नमेंट के सपोर्ट के साथ उन्होंने रीबिल्ड किया। और फाइनली इतिहास ने अपने आप को यहाँ पर दोहरा दिया है, जहां पर China ने हुई कम्युनिटी के ऊपर डायरेक्ट अटैक करते हुए पूरा का पूरा सिचुएशन चेंज कर दी है। और क्योंकि जैसा हमने यहाँ पर बात करी थी, why did I से कि ये लास्ट मॉस्क था जिसको यहाँ पर खत्म कर दिया गया है China के द्वारा, क्योंकि China ने इसके पहले जितनी भी यहाँ पर इस्लामिक आर्किटेक्चर की बनी हुई बिल्डिंग है उन सभी को यहाँ पर पैगोडाज में कन्वर्ट कर दिया गया है। किसी में भी अब आपको डोम्स या फिर मिनारेट्स देखने के लिए नहीं मिलेंगे। और इसी के साथ आप देखेंगे वैश्विक स्तर पर जहां पर इस बारे में चर्चा की जा रही है, लेकिन बड़ी-बड़ी कोई भी एजेंसी, चाहे आप यूनाइटेड नेशंस की बात करें, GCC ग्रुप्स की बात करें या इस्लामिक नेशंस की बात करें, no one is talking about this. और यस, हम बोल सकते हैं कि China ने जो सिनिसाइजेशन की अपनी पॉलिसी ली थी उसमें ये सक्सेसफुल हो गया है। और अब देखना होगा कि 2025 में ये जो उभरता हुआ China है ये विश्व में क्या करेगा। सो आपके क्या विचार हैं इस पूरे के पूरे मुद्दे के बारे में, आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। Thank you and see you soon.